नमस्कार स्वागत है आपका टेन नूज में और मैं हूं समेति आज हम सुप्रीम कोट के परिसर में और सुतिमता दिवस का कारेक्रम संपन हो चुका है आप सभी को इंडिपेंडेंस ने की बहुत-बहुत सुपकामना है सर धन्यवाद सर हमारे साथ हैं कामेश्वर नात मिश के अधिवक्ता उचितम नाल है ऐसा की मंत्रेशी ने कहा और मुख्या ने खिसने कई बाते रखी है सुप्रीम कोट के लिए ज़ुचों के लिए और अधिवक्ताहों के लिए तो इस पर आपका क्या विच्यार है प्रधान मंत्री जी लाल किले के प्रातीर शे कहा है कि सर्वोच चन्याले के फैसले की कौपी मात्री भासा में दी जाएगी सर्वोच चन्याले के प्रधान नयदिस ने भी कहा है कि सभी बाइसो भासाओं में फैसले की कौपी दी जाएगी यह बहुत अच्छी बात आज हुई है 2017 की घटना है वहाँ पर मशूर उचे नियाले में सिल्वर जुबली वर्स मनाय जा रहा था उस समय अपने महामहिं राश्पती जी ने कहा था कि जनता जिस बात को समस्ती है उसी भासा में न्याय ब्यवस्ता होनी चाहिए अपने भारत के संभिधान में अनुशुची आठ में कुल 22 भासा हैं जिसमें अंग्रे जी नहीं है भारत के शवी नियाले में अंग्रे जी में कारी हो रहा है भारत के संभिधान के अनुच्छे 348 में कहा गया है कि कुछ नियाले और सरोच नियाले की भासा अंग्रेजी होगी जबकि आर्टिकिल 343 में कहा गया है कि भारत संग की भासा हिंदी होगी या वास्तों में कहां का नियाई संगत बात है जब भारशन की भासा हिंदी है तो हिंदी में कार्य होना चाहिए और बाटी जो राज्य हैं वहां की राज भासा में नियाले की कारवाई होनी चाहिए विदी की सिच्छा भी मातरी भासा में होना चाहिए भारतिय भासा अवियान गट कई वर्षों से इस कार्य में लगी वी है काते हैं कि तुफानों से डर कर नौका पार नहीं होती हिन्नत करने वाले की कभी हार नहीं होती और इसी तर्च पर भारती भासा अभियान लगातार कर रही है दिन दुना, राच चोगुना और कारिय विर्दी हो रहा है हम सारे अधिवक्ता इसी बात को लेकर के 18 और 19 गुजरात में सर्दार बल्लब भाई पटेल की मूर्ती के सामने दो दूशी कारकम करने वाले हैं जो भासा संजम आयोजन कर रही है सारे भासा विद वहां उपस्तित है कि इस तरह से भारत के नियायलों में और विदी की सिख्षा मात्री भासा में हो इस पर एक बड़ा कारकम होने जा रहा है जाइन जावारत तेन नियूट से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद से हैं